दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कौन सा प्लेट में कितना आइटम निकलता है, कौन सा प्लेट कितना बीएफ का होता है और कौन सा प्लेट कितने बीएफ में बनाना चाहिए। आज ये हम सारे बात का डिस्कस करेंगे क्योंकि बहुत दिनों से कमेंट्स आ रहे थे मेरे इस चैनल पे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत ही खास होने वाले हैं उन नए लोगों के लिए जो इस बिज़नेस में अभी अभी नए एंटर किए हैं, क्योंकि बहुत लोग इस बिज़नेस को स्टार्ट तो कर रहे हैं लेकिन उसको उनकी बारीकियों को नहीं पता होता है, इसलिए वो परेशान होते हैं। और मेरे वीडियो पे, हर वीडियो पे कुछ ना कुछ कमेंट्स आते हैं, तो उन्हीं में से कुछ कमेंट्स को हम उठाए हैं और उसी पे हम ये वीडियो बना रहे हैं, जिससे कि लोगों को आसानी हो इस काम को करने में। तो एक कमेंट्स था भाई का, बता रहे थे, पूछ रहे थे हमसे कि सर आप हमें बताइए कि कौन सा बीएफ में, कितने बीएफ में पेपर तैयार करते हैं जिससे कि पेपर में थोड़ा सा क्वालिटी अच्छा हो और कितना पीस निकलता है एक केजी माल में। तो दोस्तों, ये आपको हम क्लियरली बता दें कि बीएफ तो बहुत लोग सोलह भी यूज करते हैं, लेकिन हम लोग जो यूज करते हैं, हमारी जो क्वालिटी आप देखते हैं वो अठारह बीएफ का होता है, अठारह से भी प्लस होता है। तो उसमें क्या होता है कि पेपर हार्डनेस ज़्यादा आ जाता है उस पेपर में जो अठारह बीएफ का होता है, और उसमें आप अगर यदि काम करते हैं तो उसमें पेपर हार्ड होने की वजह से प्लेट जो है बहुत ही क्वालिटी का निकलता है। अब बात करें कि हमें इसमें निकलता कितना है एक के जी माल में, तो अगर यदि आप लोग तेरह इंच का थाली बना रहे हैं तो वो आपको पचहत्तर से अस्सी पीस निकलेगा अठारह बी एफ सौ GSM का। और अगर यदि आप बारह इंच बना रहे हैं तो वो आपको नब्बे पीस निकलेगा अठारह बी एफ सौ GSM का। क्योंकि इसमें क्या होता है कि अगर ये सोलह बी एफ लेते हैं तो थोड़ा सा पीस एक दो पीस और बढ़ जाएगा, बानवे तिरानवे हो जाएगा, लेकिन प्लेट में जान नहीं आएगा। और उसके बाद अगर यदि आपका कम बी एफ का माल होगा तो जैसे ही आपका प्लेट निकलेगा मशीन से तो वो आपका प्लेट कुछ सेकंड में ही मुलायम सॉफ्ट हो जाएगा। ये आपको हम पहचान बता रहे हैं पेपर पकड़ने का कि अगर यदि आप बीएफ नहीं अंदाज़ा लगा सकते हैं तो आप जब मशीन चलाते हो तो पेपर जब आपका नीचे गिरेगा प्लेट कट के, तो वो प्लेट जो है सिकुड़ने लगेगा, गोल होने लगेगा, जैसे थोड़ा सा उसको हवा लग जाएगा या फिर ठंडा होगा प्लेट तो। तो समझ आइए कि आपका पेपर में बीएफ का मात्रा जो है वो कम है, इस वजह से प्लेट सॉफ्ट हो रहा है। अगर यदि बीएफ ज़्यादा होगा तो वो जो है प्लेट हार्ड होगा, वो सॉफ्ट नहीं जल्दी होगा। कुछ भाई का ये भी कमेंट्स आ रहा था कि सर आप बोरी कहाँ से लेते हैं और कौन सी बोरी में पैक करते हैं। तो जैसा कि आप लोग वीडियो में देखते भी और हम स्पष्ट दिखाते हैं कि बोरी जो है हम लोग आलू प्याज वाला बोरी जो गांव में चलता है हम वो लेते हैं और उसी में पैक करते हैं।
और वो भी बोरी हम सेकेंड हैंड लेते हैं, पुराना बोरी, हम नया बोरी का यूज नहीं करते हैं, क्योंकि जैसे ही हम नया बोरी का इस्तेमाल करते हैं उसका रेट होता है दस रुपये, जो नया बोरी होता है वो पड़ जाता है महंगा हम लोग को। तो इसलिए हम इसमें हमारा क्या है कि हमें कॉस्ट को कम करना है। तो कैसे कॉस्ट कम करेंगे, तो हम सेकेंड हैंड बोरी लेकर के आते हैं, वो मिलता है हमें पाँच रुपये का, वो आधे दाम पे मिल जाता है। तो पाँच रुपये का हम लाते हैं अगर यदि सौ बोरा तो पाँच सौ रुपये होगा, और वही अगर नया बोरा लाते हैं सौ बोरा तो वो एक हज़ार का होगा। तो जो हम एक हज़ार लाएंगे, एक हज़ार का लाएंगे सौ बोरा, क्यों ना हम एक हज़ार में ले आएंगे दो सौ बोरा सेकेंड हैंड लेंगे तो तो ये ज़्यादा बेनिफिट होता है। इसलिए हम सेकेंड हैंड बोरे में ही काम चलाते हैं और उसी में मेरा सारा माल पैक होता है। तो ये क्लियर हो गया आप लोग को, जो भाई कमेंट्स कर रहे थे कि कौन सी बोरा में पैक करते हैं और कौन सा बोरा लाते हैं, बता दिए हम लोग आलू प्याज वाले बोरे में पैक करते हैं और सेकेंड हैंड बोरा का हम लोग यूज करते हैं। अब कुछ भाई का कमेंट्स ये भी आ रहे थे कि सर आप हमें जो पन्नी पैक करते हैं कौन सी पन्नी में आप पैक करते हैं, तो उसके बारे में भी हम आपको बता दें डिटेल से, क्योंकि बहुत सारा मार्केट में पन्नी बिकता है और बहुत लोग लेते भी है, लेकिन बहुत लोग ये भी करते हैं कि वो सस्ता के चक्कर में महंगा उठा लाते हैं। अब कैसे, अब जो पन्नी हम लोग यूज़ करते हैं वो बहुत ही बारीक होता है, आठ दस माइक्रोन का होता है, आठ माइक्रोन का जो हम यूज करते हैं पन्नी पैकिंग के लिए, उसको लोग बोलते हैं स्पेशल, पीपी स्पेशल। बोलिएगा आप कहीं भी कि पीपी दे दीजिए हमें स्पेशल, वो आपको दे देगा, लेकिन वो जो है थोड़ा सा महंगा होगा दस बीस रुपये के जी पे। कहीं पे एक सौ अस्सी भी मिलता है, कहीं पे दो सौ भी मिलता है, कहीं पे एक सौ नब्बे भी मिलता है, ऐसे है। लेकिन आप उसको छू के पर पता कर सकते हैं कि पन्नी मोटा है कि पतला है, क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं कि एक सौ साठ रुपये, एक सौ अस्सी रुपये, एक सौ पचास रुपये, एक सौ सत्तर रुपये, लोग रेट देखते हैं कि बहुत कम है, यही ले लो बहुत कम है। अरे मूर्ख, अगर यदि आप दो पैसा के चक्कर में पड़ते हो तो नुकसान आपका ही होगा, मूर्खता आपका होगा। क्योंकि आखिर में यार सबसे बड़ी चीज़ है, आप लोगों को दिमाग नहीं लगाते हो कि कम क्यों दे रहा है वो, क्या उसके घर में पन्नी तैयार होता है या कोई भी सामान जो कम देगा, तो उसके उसमें कुछ ना कुछ तो रीज़न है कम दे रहा है तो। तो वहाँ से आप पन्नी जहाँ से भी लो चेक करो पहले छू के कि कितना पतला है, क्योंकि पतला पन्नी लोगे तो वो आपको ज़्यादा चढ़ेगा वज़न में और मोटा पन्नी कम चढ़ेगा वज़न में। तो मोटा पन्नी का कम पैसा होता है और पतला पन्नी का ज़्यादा पैसा होता है, लेकिन ज़्यादा पैसा, थोड़ा सा पैसा बढ़ता है पन्नी उसका डबल हो जाता है। तो हम लोग जो यूज करते हैं उस पन्नी का दाम दाम आता है, कभी 180 कभी 190 ऊपर नीचे होता रहता है, 200 तक भी चला जाता है, एक सौ पंचानवे भी चला जाता है। लेकिन हम लोग स्पेशल ही यूज़ करते हैं और बढ़िया पन्नी बढ़िया क्वालिटी का होता है और उसमें पन्नी पतला होता है तो चढ़ता भी ज़्यादा है। तो आप लोग भी अगर यदि पैकिंग के लिए पन्नी ढूंढ रहे हो तो पीपी स्पेशल ही यूज़ करो, उसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। थोड़ा सा पैसा दस बीस रुपये के जी पे बढ़ेगा, लेकिन आपका पीस भी डबल चढ़ेगा। तो उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा, पन्नी कौन सा लेना है, बोरा कौन सा लेना है और कितने बीएफ में कितना माल निकलता है एक केजी माल में। अब अगर यदि आपको इस टॉपिक पे, अगर आप चाहते हैं कि इस टॉपिक पे Paper plate के ऊपर हमें एक डिटेल से वीडियो चाहिए कि कौन सा प्लेट एक केजी माल में कितना निकलता है और उसकी कितने की पैकिंग करते हैं, तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, हम आपको उस पर भी एक अलग से डिटेल वीडियो बना के दे देंगे। तो उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह के वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे।